S.L.P.S. Wellness के Business Presentation में आपका हारदेख स्वागत है हमारी कंपनी का उदेश्य है Healthy India, Wealthy India विमारी मुक्त भारत, बेरोजगारी मुक्त भारत इसी उदेश्य के साथ हमारे MDN CEO संजीव कुमार जी ने S.L.P.S. Wellness की स्थापना 9 November 2014 में दिल्ली में कीट आज इस कंपनी को साथ साल होने वाले है बीते वर्षों में कंपनी ने भारत के अनेग गाउं और शहरों में Health Awareness प्रोग्राम चलाई और Life Study Disease के बारे में जागरूप दिया उनसे बचने के घरेलू उपाए भी बताएं S.L.P.S. Wellness Private Limited Ministry of Consumer Affairs भारत सरकार के द्वारा जारी किये गए सभी नियम और निर्देश के अनुसार काम करती है कंपनी के पास कई सर्टिफिकेशन्स मौजूर हैं जैसे की कंपनी रजिस्ट्रेशन के लिए Ministry of Corporate Affairs Certificate Direct Selling के लिए Ministry of Consumer Affairs का Certificate Food Supplement Product Manufacturing के लिए FSSAI का लाइसेंस Ayurvedic Product Manufacturing Certificate और Import-Export License Product Quality के लिए ISO Certification ISO 9001-2015 Product Usage के अनुसार कंपनी के पास और भी कई सर्टिफिकेशन्स हैं जिसमें हलाल, WHO GMP, Kosher, Quality Assurance Group of Organizations भी शामिल हैं हमारी कंपनी के प्रोड़क्ट्स की Analytical Testing Eurofin's Lab द्वारा की गई है और Quality के सभी पैमाने पर खरा तरने के बाद ही इन्हें Lab द्वारा पास किया गया और ये Lab Reports Worldwide Valid हैं कंपनी के पास अयूश Standard Marks Certification भी है जो की अपने आप में बहुत बड़ा मार्ट है क्योंकि ये है Quality Council of India द्वारा दिया गया है फर्ष 2018 और 2019 में कंपनी की ख्याती अंतराश्ट्री स्थर पर पहुँची और कई फिल्मी और सहित्यत हस्कियों के हातों समान भी मिले भारत शौरिश्री अवर्ड संकल्प से सिधी अवर्ड 2018 में और इंटरनाशनल एक्सिलेंस अवर्ड 2019 में जो मशूर अभीनेतरी करीना कपूर के द्वारा दिया गया वर्ष 2018-19 का इंडियास ग्रेटेस्ट ब्रांड्स अवर्ड और 2019 में कम्पनी को मिलेनियम ब्रिलियन्स अवर्ड मशूर अदाकारा कंगना रनावत के हातों मिला वर्ष 2019 में बिजनस सेक्टर की सबसे प्रतिष्ठित पत्रिका फोर्ड इंडिया ने कम्पनी के MD और CEO संजीव कुमार जी की तस्वीर को अपने कवर पेज पर नामांकित किया और उनका इंटर्वियू भी मैग्जीन में प्रकाशित हुआ 2020 में पूर्व राश्ट्रुपती लेट श्री प्रणम मुखर जी के करकमलों से श्री संजीव कुमार जी को Champions of Change सम्मान से नवाज अगया जिसमें देश के कई नामे गिरामी राजनेता, समाज सेवी, उद्योगपती और गन मानने लोगों का नाम शामिल था और वर्ष 2021 में संजीव कुमार जी को दोबारा Champions of Change अवाट से सम्माने किया गया अब हम बात करते हैं कंपनी की विजन और मिशन की जो है Healthy India, Welly India आजकल साधरन व्यक्ति की जिन्दगी में कई बिमारियों ने जगह ले ली है जिसका मुख्य कारण है हमारा आजकल का लाइस्टर जी हां जैसे की आजकल खेती के तरीके हमारे उत्पादन के तरीके में बहुत फरक आया है पुराने जमाने में नाच्रल तरीके से फार्मिन होती थी और आजकल हर जगह केमिकल्स और पेस्टिसाइट्स का प्रयोग होता है जैसे की अगर हम बात करें पहले की बिमारियों की उन में शामिल थी मलेरिया चिकन पॉक्स प्लेग और ट्यूबर कलोसिस जैसे बिमारिया जिसका मुख्य कारण था माइक्र और गैनिजम लेकिन आजकल के बिमारियां है ऑस्टियोपरोसिस अस्थमा डायबटीज स्ट्रोक और कैंसर जिसका मुख्य कारण है हमारा खाना और लाइफस्टाइल हमारी कम्पनी इन्ही लाइफस्टाइल डिजीजिस के उपर काम करती है और लोगों को इनसे ब जिसके घर घर में जो वैलनेस प्रोडक्ट महुंचे वो उच्च तम गुणवत्ता के हों हमारी कम्पनी के पास पांच काटेगरी के प्रोडक्स हैं हेल्थ केर प्रोडक्स, ब्यूटी केर प्रोडक्स, हेर केर प्रोडक्स, ओरल केर प्रोडक्स और फूट सप्लिमेंट्स और आप company, home care, personal care, personal hygiene जैसे daily use के products भी शामिल करने वाली है इन में से बहुत से products ऐसे हैं जो हर घर में इस्तेमाल होने वाले हैं जैसे की Immuno-Doc, Thunder Blast, Gyno-Doc, Ortho-Doc, Joint Curator Oil, EXE JC Ointment, Vein-Doc Oil, Divo-Doc, Punch-Tulsi, Viral-Doc, Stone-Doc, Triflarus, Kidzy-Doc, Thigh-Doc, Pro-Doc, Levo-Doc और Obio-Doc इन सभी product के इस्तेमाल से कई लोगों को बहुत अच्छे results मिले हैं और उनकी कई परिशानिया हल हुई हैं इसके अलावा Food Supplements जैसे की Protein Powder, Muscle Doc, Mass Doc, Slim Doc, Vita Doc, Omega Doc, Mori Doc, Karsi Doc, Berry Doc और भी अन्य Food Supplements हैं जो की व्यक्ति की Daily Needs के product हैं और इसके अलावा भी Lifestyle Disease से होने वली समस्याओं के products उपलब्ध हैं जो व्यक्ति अपनी ज़रूरत के अनुसार ले सकता हैं और सभी products की जानकारी कमपनी की website www.slepswellness.com पर उपलब्ध हैं किसी भी product की marketing दो तरीके से होती है traditional marketing और direct selling traditional market में product sale के लिए एक बहुत लंबी chain होती है जिसमें product पहले distributor के पास जाता है फिर wholesaler के पास जाता है उसके बाद retailer के पास और फिर कहीं जाके consumer के पास पहुँचता है traditional market में product manufacturing company benefit margin देती जरूर है मगर वो सिरफ distributors, wholesalers और retailers के लिए होता है और वो भी एक limited percentage तक ही सीमित होता है इतनी लंबी distribution list होने की वजह से कभी कभी consumer तक एक बहतर product नहीं पहुच पाता है मगर direct selling में बिना किसी compromise के top quality product direct consumer को दिया जाता है और consumer को एक बहतर quality का product मिलता है और इसके साथ ही एक business opportunity भी मिलती है जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे traditional market में अगर आप कोई भी product किसी को भी recommend करें तो आपको कुछ नहीं मिलता सीधा फायदा company को होता है लेकिन यही product अगर direct selling industry के माध्यम से आप तक पहुचता है तो इसमें एक बहतर product के साथ साथ आपको एक अच्छी business opportunity भी मिलती है क्योंकि जो benefit एक traditional company अपने distributor या wholesaler या retailer को देती है उसके हकदार direct selling में आप होती है तो आईए हम जानते हैं अपने marketing plan के बारे में जो की mathematically calculated multi-legged generation plan है इसमें हम सबसे पहले जानते हैं कि direct seller कैसे बना जाए यह registration बिल्कुल free है जो slbswellness.com से किया जा सकता है या हमारे app से registration कम्प्लीट होते ही और अपने KYC details submit करते ही आप direct seller बन जाएंगे अब बात करते हैं direct sellers के benefits कैसे मिलते हैं अगर आप company के direct seller है तो आपको lifetime discount of product usage 5-30% sales commission monthly sales performance commission star sales leadership commission ambassador club leadership commission regular sales commission trips and rewards company का business plan mathematically calculated multi-legged generation plan है इसमें company 1SP पर 98 रुपे distribute करती है जो regular sales commission को छोड़के बाकी सभी commissions में distribute होती है तो सबसे पहले हम बात करते हैं sales commission के जो की weekly मिलता है और इस commission के लिए company 43 रुपे निकालती है जब आप company के authorized direct seller बन जाते हैं तो company दो organizations को पहली SAO sales achievement organization और दूसरी SGO sales generation organization जैसे जैसे हम company के product के बारे में लोगों को बताते हैं और लोग product को use करके company के साथ काम करना चाहते हैं तो हमारे पास दो options हैं SAO और SGO इन में से किसी भी organization के अंडर हम किसी को भी place कर सकते हैं जैसे कि अगर मान लो आपका कोई friend है A उसको आपने product sale किया उसको product अच्छा लगा और उसको भी company में काम करना है तो आपने उसको SAO के अंडर add कर दिया इसी तरह मान लो आपका कोई friend है B उसको भी company में काम करना है तो आप उसको SGO के अंडर add करोगे ऐसे बढ़ते बढ़ते आपने कई लोगों से बात की और उन्हें भी product अच्छे लगे और उन्हें भी company के साथ काम करना है तो आप उनको direct अपने अंडर C, D, E, F करके दोनों organization में बराबरी से place कर सकते हो मगर आप अपना reference देखे A अब B की तरफ से नहीं याड़ कर सकते हैं क्यूंकि company pure generation structure पे काम करती है अब बताते हैं sales commission के लिए आप कैसे eligible हो सकते हैं अब मान लो, SAO में 3 लोग हैं और 3ों के purchase का total है 106 SP और SGO में 4 लोग हैं उन 4ों के purchase का total है 158 SP अब commission calculation के लिए company equally SAO से 100 SP और SGO से 100 SP लिए हैं और बाकी बचे हुए SP next week के लिए carry forward कर देगी commission calculation के लिए company का एक formula है sales commission rate sales commission rate calculate करने के लिए total number of SP in that week multiply by 43 divided by total equivalent SP of company in that week ये हम एक example से समझते हैं मान लेते हैं company का total SP turnover हुआ एक हफ़े में 5 लाग sales commission company देती है 43 रुपे तो 5 लाग multiply by 43 हो गया 2 करोड 15 लाग और company के total equivalent SP बने 21,500 SP अब 2 करोड 15 लाग को divide करेंगे 21,500 SP से जो होगा 1000 रुपे अब company कहती है जिसकी 100 SP की equivalent है उसका rate आया 1000 रुपे company के मुताबिक 1 SP की maximum limit 10 रुपे है और 100 SP match की maximum limit है 1000 रुपे अगर इस calculation में total 1050 भी आता है तो company आपको maximum पर 100 SP equivalent का 1000 रुपे ही देखे सेल्स कमिशन में सभी direct sellers को categorize किया गया है जिसकी अनुसार उनकी weekly maximum eligibility limit decided होती है जो इस प्रकार है यदि आपके self purchase sales point accumulate होते हैं 27 SP तक तो आप executive direct seller category में शामिल हो जाते हैं और आपकी maximum eligibility limit होती है 50,000 रुपे अगर आपके self purchase sales point 52 SP हो जाते हैं तो आप super direct seller category में शामिल हो जाते हैं तब आपकी maximum eligibility एक लाग रुपे हो जाती है और अगर आपके self purchase sales point 100 SP हो जाते हैं तो आप premium direct seller category में शामिल हो जाते हो तब आपकी maximum eligibility 150,000 रुपे हो जाती है यह था हमारा sales commission अब हम चलते हैं अपने दूसरे commission पे जो है monthly sales performance commission इस commission के distribution के लिए company 33 रुपे निकालती है और यह commission हर महिने की आखरी तारी को आपके पास आ जाएगा अब यह मिलती कैसे है monthly sales performance commission के लिए company ने कुछ levels रखे हुए है अगर आप bronze की बात करें तो आपके SAO में 200 SP और आपके SGO में 100 SP का business generate होता है तो आप bronze rank अचीव कर लेंगे next rank है silver rank इसको achieve करने के लिए आपके SAO में 600 SP और SGO में 300 SP का business होता है तो आप silver rank अचीव कर लेंगे ऐसे ही gold rank के लिए SAO में 1200 SP और SGO में 600 SP की purchase होते ही आप gold rank अचीव कर लेंगे अप gold के बाद आती है platinum rank इसमें SAO में जैसे ही 2400 SP और SGO में 1200 SP पूरे होते हैं आप ये rank अचीव कर लेंगे इसी तरह Emerald में SAO में required है 4800 SP और SGO में 2400 SP तो पाज में SAO में required है 1200 SP और SGO में 6000 SP Ruby Star में SAO में required है 24000 SP और SGO में 12000 SP इसी तरह Sapphire में SAO में required है 48000 SP और SGO में 24000 SP जैसे ही आपकी ये ranks कंप्लीट हो जाती है उसी मन्त आपको महिने की आखरी तारी को ये Monthly Sales Performance Commission दे दी जाती है अब हम जानते हैं कि इसका formula क्या है हम Total Monthly Sales Performance Calculate कैसे को अब Total SP Turnover Company का एक महिने में हुआ 20,000,000 SP 33 रुपे को Multiply करेंगे 20,000,000 SP से जिसका Total आता है 6,60,000,000 रुपे जो कंपनी percentage में उन लोगों को देती है जिन होने एक महिने में ये rank qualify करी है ये पैसा distribute होता है 1st से लेकर 8th rank तक जिसमें हर rank पर अलग-अलग percentage है जो पहले से ही तय है अब हम जान लेते हैं कि कि किस rank पे कितनी percentage मिलती है ब्रॉंस रांग पे आपको मिलती है 9.6% जिसकी मैक्सिमम लिमिट है 15,000 रुपे सिल्वर रांग पे 10.26% जिसकी मैक्सिमम लिमिट है 45,000 रुपे गोल्ड रांग पे 9.46% जिसकी मैक्सिमम लिमिट है 9,000 रुपे प्लाटिनम रांग पे 11.33% जिसकी मैक्सिमम लिमिट है 20,000 रुपे एमरेल्ड रांग पे 13.86% जिसकी मैक्सिमम लिमिट है 45,000 रुपे तोपाज रैंक पे 20.66% जिसकी मैक्सिमम लिमिट है 1,50,000 रुपे और इसके साथ साथ आपको एक थाइलन का ट्रिप भी मिलता है रूबी स्टार रैंक पे 11.66% जिसकी मैक्सिमम लिमिट है 2,30,000 रुपे और सेफायर रैंक पे 12.66% जिसकी मैक्सिमम लिमिट है 3,60,000 रुपे और ये रैंक अचीव करते ही दुबाई में 3,9,4 डेज का कपल प्लस दो बच्चों का ट्रिप भी मिलता है ब्रॉंस रैंक के लिए मान लेते हैं टोटल अचीवर्स हैं 42,10 अब टोटल फंड दिस्ट्रिबिशन के लिए हुए 6,60,000,000 इन्टू 9,86% जो की हुआ 65,12,000 रुपे अब मन्थली सेल्स कमीशन रेट यानी MSCR निकालने के लिए 65,12,000 डिवाइड करेंगे 42,10 से जो टोटल नंबर अफ अचीवर्स हैं ब्रॉंस रैंक के लिए इसका टोटल आता है 1546 रुपे और 69 पैसा हैं अब यहां कम्पनी ने मैक्सिमम लिमिट सेट करी हुई है जो है 1500 रुपे इस तरहा रूबी स्टार रैंक के लिए टोटल अचीवर्स अगर 32 हैं तो टोटल फंड अफ डिस्ट्रिबिशन निकालने के लिए चे करोट 60 लाग को मल्टिप्लाइ करेंगे 11.86% से जो की आया 78 लाग 32 रुपे अब एमस्ट्रिबिशन के लिए स्टार सेल्स लीडर्शिप कमिशन के इस कमिशन में 9 रैंक से लेकर 14 रैंक तक आते हैं दोस्तों आईए जानते हैं कि इसका परसंटेज कैसे आप सबको मिलता है इन 6 रैंक के कमिशन डिस्ट्रिबिशन के लिए कंपनी ने 15 रुपे रखे हैं और इसको देने की अवधी 12 महीने की है अब स्टार सफायर रैंक को कम्पनी ने दिये हैं 23.20 परसंट जिसकी मैक्सिमम लिमिट 8,20,000 रुपे है इसके साथ कम्पनी एक सेल्फ ट्रिब भी देती हैं मलेशिया का नेक्स रैंक है डाइमंड रैंक इसमें कम्पनी ने दिये हैं 18.10 परसंट और इसकी लिमिट है 12,40,000 रुपे और साथ ही कम्पनी एक फुली पेड माल्दी स्ट्रिब भी देती है कपल के अगली रैंक है हमारी ब्लू डाइमंड इसमें कम्पनी आपको 17 परसंट कमिशन देती है जिसकी माक्सिमम लिमिट 22,00,000 रुपे है और ये रैंक अचीब करते ही स्ट्रिब लैंड में 5 नाइट 6 दे का एक कपल और दो बच्चों का ट्रिब भी मिलता है अब बढ़ते हैं अगले लेवल पर जो है ब्लाइक डाइमंड यहाँ पर कम्पनी ने 14 परसंट का कमिशन रखा है और इसकी माक्सिमम लिमिट है 35,00,000 रुपे इस लेवल को अचीब करते ही कम्पनी की तरफ से सेंट पीटर्सबग रश्या का 4 नाइट 5 देस का ट्रिब भी मिलता है नेक्स्ट रॉयल डाइमंड रैंक है यहाँ पर 13.5 परसंट का कमिशन मिलता है और इसकी लिमिट है 69,00,000 रुपे और साथ में आपको मिलता है सिंगापूर मलेशिया का 5 नाइट और 6 दे का कपल और 2 बच्चों का ट्रिब अब हम बात करते हैं हमारे क्राउं डाइमंड लेवल यहाँ पर 14 परसंट की कमिशन मिलती है और इसकी मैक्सिमम लिमिट 93,00,000 रुपे है और साथ ही आपको मिलता है मौस्को का 4 नाइट 5 दे का टूर एक कपल और 2 बच्चों नाइन्थ रैंक है हमारा स्टार सेफायर इस रैंक में आपको SAO यानी Sales Achievement Organization में 96,000 SP और SGO यानी Sales Generation Organization में 48,000 SP होते ही आप स्टार सेफायर रैंक क्वालिफाय कर जाते ही जैसा कि बाकी रैंक में था यहाँ भी कोई लिमिट नहीं है आप कभी भी रैंक क्वालिफाय कर सकते हैं नेक्स्ट रैंक है डाइमंड की इसमें आपको SAO में 1,92,000 SP और SGO में 96,000 SP होते ही आप डाइमंड रैंक क्वालिफाय कर जाते हैं अगली रैंक Blue Diamond है इसमें आपको SAO में 3,84,000 SP और SGO में 1,92,000 SP पूरे होते ही Blue Diamond रैंक क्वालिफाय हो जाते ही ऐसे ही Black Diamond में SEO में 7,68,000 SP और SGO में 3,84,000 SP पूरे होते ही आप Black Diamond rank qualify कर जाएंगे ऐसे ही Royal Diamond में SEO में 15,36,000 SP और SGO में 7,68,000 SP पूरे होते ही आप Royal Diamond के लिए qualify हो जाएंगे और साथ ही इस level की commission के लिए भी नेक्स्ट rank है Crown Diamond की जिसमें आपको SEO में 30,72,000 SP और SGO में 15,36,000 SP पूरे होते ही आप Star Sales Leadership Commission में top प्याद लेगे अब सारी calculations होती कैसे Company turnover अगर है 20,00,000 SP का तो distribution के लिए company ने रखा है 15 रुपे पर SP अब 15 को हम multiply करेंगे total SP से जो है 20,00,000 इसका total आएगा 3 करोड रुपे अब ये 3 करोड रुपे company distribute करेगी सारे rank में according to percentage जो की पहले से company द्वारा तैय है अब स्टार सफायर में अगर पहले महीने में total achiever 10 है तो यहां total fund आएगा 3 करोड इंटू 23.2% जो बना 69,60,000 अब हम MSCR की बात करें तो वो आया total fund for distribution है by total number of achievement जो हुआ 69,60,000 divided by 10 जो हुआ 6,90,000 अब ये जो पैसा है 6,90,000 ये मिलेगा A to J 10 लोगों को up to maximum prescribed limit इस amount को देने की maximum term है 12 महीने क्यूंकि इस commission को company 12 महीने तक ही release करती है जो लोग qualify करते रहते हैं पुरानों को उस percentage से बचा हुआ देती रहती हैं और नए जो लोग qualify होते हैं उन्हें नई percentage से नया दे देती हैं इसे हम एक example से समझती है star sapphire को मिला 6,96,000 रुपे और इनकी prescribed limit है 8,20,000 रुपे तो total limit में से इन्हें 1,24,000 कम मिला अब अगले महीने जब business आएगा उसमें से 23.20% निकालने के बाद जो amount आएगा उसमें से पहले 1,24,000 पुराने लोगों को दिया जाएगा और बाकी जो बचा amount होगा वो नए 10 लोगों को दिया जाएगा कमपनी ने हर रैंक की एक prescribed limit set करी हुई है उसी के इसाब से सबको commission मिलती है इस तरीके से कमपनी अपनी star sales leadership commission distribution करती है अब हम बात करते हैं ambassador club leadership commission की 15th rank है हमारा ambassador rank इस rank में आपके SEO में 61,33,000 SP और SGO में 30,72,000 SP की purchase होते ही आप ये rank qualify कर जाते ही नेक्स बात करते हैं royal ambassador ये income qualify करने के लिए 1,22,88,000 SP SEO में और 61,44,000 SP SGO में purchase या re-purchase आपके सभी group के द्वारा होनी चाहिए तो ही आप royal ambassador की income qualify कर लिए next rank आती है हमारी crown ambassador की इस income को qualify करने के लिए 2,45,86,000 SP आपके SEO में और 1,22,88,000 की SGO में purchase या re-purchase होनी चाहिए ये होते ही आप crown ambassador rank qualify कर जाते हैं इसके बाद हमारा last rank आता है brand ambassador जिसको qualify करने के लिए आपके SEO में 4,91,52,000 SP और SGO में 2,45,67,000 SP चाहिए होगे ये पूरा होते ही आप brand ambassador rank qualify कर जाएंगे इस commission में कोई भी months की limit नहीं है जैसे पहले ranks में थी और इस commission के लिए company 7 रुपे निकालती है और इस percentage के अनुसार commission बनती है ambassador rank leadership commission की percentage company ने set कर युई है इस rank में company ने दिया है 32.15% इस rank की maximum prescribed limit है 1,50,000 और साथ ही company औस्ट्रेलिया का 5 nights 6 days का self trip भी देती है royal ambassador rank में company ने दिया है 25% इस rank में company की maximum prescribed limit है 2,85,000,000 crown investor rank इस rank में company ने दिया है 25% इस rank की maximum prescribed limit है 5,50,000,000 brand ambassador rank इस rank में company ने दिया है 17,85% इस rank की maximum prescribed limit है 12 करो और साथ ही एक Australia का 5 night 6 day का couple प्लस 2 बच्चों के लिए 2 अब सारी calculation पूती कैसे है Company turnover अगर 20 लाख SP का है distribution के लिए company ने रखा है 7 रुपे पर SP अब साथ को multiply करेंगे total SP से जो है 20 लाख इसका total आएगा 1 करोड 40 लाख रुपे अब यह 1 करोड 40 लाख रुपे company distribute करेगी इस rank में according to percentage जो की पहले से company द्वारा तै है अब ambassador में अगर महीने में total achiever एक है तो यहां total fund आया 1 करोड 40 लाख into 32.15% जो बना 45 लाख एक हजार इसका MSCR आया 45 लाख एक हजार रुपे divided by number of rank achievers जो है 1 तो total आया 45 लाख एक हजार इसी तरह हमारी हर rank calculate होगी उसकी percentage के अनुसार अब हम बात करते हैं regular sales commission से इस commission में company आपको 10% retail profit देती है आपकी self regular purchase SP पर अब आपकी दोनों organizations में भी products की जरूरत के अनुसार लोग उने regular purchase करते हैं तो आपकी दोनों organizations में जितने भी groups हैं वो दोबारा product purchase करेंगे उसका commission calculate करने के लिए formula company ने दिया हुआ है जिसे हम regular sales commission कहते हैं अब SEO में आपके सारे groups में जो purchase करी है वो है 25 RSP और SGO में है 41 RSP अब इसमें company देखती है equivalent SP जो minimum 25 SP होना चाहिए अब इन दोनों groups में से company ने निकाले 25 SP और बाकी के next week के लिए carry forward कर दिये जो है 16 SP अब इसकी calculation देखते हैं वो कैसे होती है regular sales commission rate यानी RSCR निकालने के लिए total regular SP of company लेने हैं और उसे multiply करना है 65 रुपे से क्योंकि इस commission में company 65 रुपे distribute करती है 1 SP बर और फिर divide करना है total equivalent RSP cycle of company in that week इसे हम एक example की मदद से समझते हैं अब total regular sales SP है 21,000 SP और एक SP का rate है 65 अब 21,000 SP multiply by 65 हुए 13,65,000 और total equivalent cycle of regular sales SP उस week में company की हुई 910 13,65,000 divided by 910 cycle हुए 1500 रुपे अब ये आया पर 100 SP का rate 1500 एक SP की maximum limit हुई 15 रुपे की और 100 SP की maximum limit है 1500 इसी तरह अगर ये RSCR 1500 से ज़्यादा आता है तो भी maximum limit of one regular SP 15 रुपे ही रहेगी इसके साथ ही regular sales commission की भी weekly maximum eligibility limit decide की गई है जो सभी direct sellers के लिए same है जो है 3,00,000 रुपे अब चाहें आपकी category executive हो या super executive हो या फिर premium और जो minimum payout है वो 25 SP से शुरू होता है फिर 50 SP फिर 75 SP और फिर 100 SP का दिया जाता है मतलब 25 SP के multiples में और ये सब commission प्राप्त करने के लिए physical KYC कराना अनिवार रहे है और इस income पे TDS भी करता है as per the rules of government of India तो ये था SLPS Wellness Private Limited का marketing plan now use the product get the results and share it with people thank you